Hello friends, welcome to e learning classes. दोस्तों, आज है 2 जुलाई 2020 और 2 जुलाई के जितने भी Important Questions हैं सारे क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उनसे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको भी हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ। वीडियो को देखो, लाइक कर लो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को दोस्तों। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन है, geological society of American journal में प्रकाशित एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अब देखो यहाँ पर सात, सात की जगह सेवन कर लेना, अब सात नहीं आठ महाद्वीप हैं, उसका नाम क्या है? तो आठवां महाद्वीप जो बताया गया है दोस्तों, उस आठवें महाद्वीप का नाम पूछा गया है, उसमें नाम क्या है? इसका आंसर होगा दोस्तों बी, जीलैंडिया महाद्वीप है, जिसे आठवें महाद्वीप के रूप में बताया जा रहा है। चलो देख लेते हैं इससे रिलेटेड क्या इंफॉर्मेशन है। देखना इसको मैप में अगर देखो तो जीलैंडिया है कहाँ पर, ये है दोस्तों जीलैंडिया। ये जीलैंडिया कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया के पास। ये है कहाँ पर? पैसिफिक ओशन में। कहाँ पर है ये? पैसिफिक ओशन में, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन क्या है, जैसे इसमें लिखा हुआ है, geological society of America journal में प्रकाशित रिपोर्ट में दावा किया गया है कि जीलैंडिया आठवां महाद्वीप है, जिसका क्षेत्रफल 50 लाख वर्ग किलोमीटर है, यानी यह भारत के क्षेत्रफल से करीब 70 लाख वर्ग किलोमीटर बड़ा है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस पॉइंट सतासी एट सेवन लाख वर्ग किलोमीटर है। जीलैंडिया को लेकर वैज्ञानिक उन्नीस सौ पचानवे से रिसर्च कर रहे थे और आखिर 2017 में इसकी खोज पूरी हुई, फिर जाकर इसे आठवें महाद्वीप के तो, आठवें महाद्वीप के तौर पर मान्यता मिली है। आगे इसमें क्या दिया है, रिसर्च के मुताबिक प्रशांत महासागर में करीब 3800 फीट की गहराई में डूबा हुआ है। हालाँकि वॉल्स पिरामिड नाम की इसकी एक पहाड़ी लॉर्ड हॉप द्वीप के पास समुद्र से बाहर निकली है, जिससे अंदाजा लगाया जाता है कि समुद्र के भीतर एक बड़ी जमीनी हिस्सा है। तो ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन नंबर दो एक से है। क्वेश्चन नंबर दो है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से हटने का फैसला किया है? कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से वो हटेंगे जिससे जुड़े हुए थे? तो दोस्तों इसका आंसर है वीवो। वीवो प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उसी से हटने का फैसला लिया है। इंफॉर्मेशन ये है इससे रिलेटेड, लद्दाख की गलवान घाटी में चीन की करतूत के बाद भारत आर्थिक मोर्चे पर ड्रैगन को चोट पहुंचा रहा है। उनसठ चीनी ऐप्स को बैन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी चीन के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीवो से हटने का फैसला लिया है। पीएम मोदी साल 2015 में वीवो से जुड़े थे।
है ना। पीएम मोदी ने यह फैसला उनसठ ऐप्स को बैन करने के बाद लिया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन है, जून में बेरोजगारी की दर घटकर कितने प्रतिशत रह गई है? ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने वाला क्वेश्चन है। आंसर है इसका दोस्तों डी, दस पॉइंट नाइन नाइन प्रतिशत रह गई है जून में बेरोजगारी की दर घटके। इंफॉर्मेशन ये है, अनलॉक एक बाद अनलॉक एक के बाद जून महीने में देश की बेरोजगारी दर में भारी गिरावट आई है। इस दौरान बेरोजगारी दर सिर्फ दस पॉइंट नाइन नाइन फीसद रही, जबकि मई में यह तेईस पॉइंट फोर एट फीसद की ऊंचाई पर थी। Centre for monitoring Indian economy द्वारा जारी आंकड़ों में यह जानकारी मिलती है। आगे है इसमें, इससे यह लग रहा है कि देश में हालात अब लॉकडाउन से पहले वाले दौर की तरह हो रहे हैं। इस दौरान शहरी क्षेत्र में बेरोजगारी दर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 12.02 परसेंट फीसद और ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी दर दस पॉइंट फाइव टू फीसद रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों। आगे है इसमें, आंकड़ों के मुताबिक जून महीने के दौरान सबसे ज़्यादा तैंतीस पॉइंट छः फीसद बेरोजगारी दर हरियाणा में, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके बाद त्रिपुरा में इक्कीस पॉइंट तीन फीसद और झारखंड में इक्कीस फीसद बेरोजगारी दर रही है। ठीक है, तो ये याद रखना है, पूरे जून में कितनी थी बेरोजगारी, करोड़ लोगों की संख्या, तेईस पॉइंट सैंतीस पॉइंट तीन करोड़ लोग बेरोजगार थे। इस जून में रोजगार की दर पैंतीस पॉइंट नौ फीसद थी। ठीक है, जो घटकर अब कितनी हो गई है, दस पॉइंट नाइन नाइन। देखो ये क्वेश्चन नंबर चार है, संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि कौन नियुक्त हुए हैं? तो आंसर है दोस्तों इसका बी, इंद्रमणि पांडे। इंद्रमणि पांडे को संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। देखो ये है यूनाइटेड संघ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, यूएन से रिलेटेड। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरेस हैं। भाषा इसमें छह हैं, चाइनीज, अरबी, इंग्लिश, फ्रेंच, रशिया और स्पेनिश। आगे देखोगे इसमें ये है इंद्रमणि पांडे, जिनको भारत का राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि करने के लिए यूएन में अपॉइंट किया गया है। इंफॉर्मेशन ये है इस क्वेश्चन से रिलेटेड दोस्तों, वरिष्ठ राजनयिक इंद्रमणि पांडे को जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के लिए भारत के अगले राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का पांच, हाल ही में यह घोषणा किसने की है कि चीनी कंपनियों को हाईवे प्रोजेक्ट में एंट्री नहीं मिलेगी? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे जो परिवहन मंत्री हैं, सड़क परिवहन मंत्री और एमएसएमई के मंत्री, उनका नाम है नितिन गडकरी। तो नितिन गडकरी ने घोषणा की है कि चीनी कंपनियों को हाईवे प्रोजेक्ट नहीं दिए जाएंगे। देखो लोग, एक बार ही हम नितिन गडकरी का ये फोटो है। इसके अलावा इंफॉर्मेशन ये है दोस्तों इस क्वेश्चन से, केंद्रीय सड़क परिवहन, राजमार्ग और एमएसएमई मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि रोड बनाने के लिए ऐसी किसी भी जॉइंट वेंचर्स को ठेका नहीं दिया जाएगा जिसकी साझेदारी किसी चीनी कंपनी से होगी। आगे क्या बोला इसमें, नितिन गडकरी ने बताया है कि हम लोगों ने यह सख्त स्टैंड लिया है, अगर चीनी कंपनियां जॉइंट चैम्बर्स के जरिए हमारे देश में आना चाहती हैं तो हम इसकी इजाजत नहीं देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह है, हाल ही में दिस इज अस के लिए एस एस सी ए पी पुरस्कार किस भारतीय के किस भारतीय मूल के अमेरिकी संगीतकार ने जीता है? तो इंपॉर्टेंट है, दिस इज अस के लिए A S C A P पुरस्कार जीता है सिद्धार्थ खोसला ने। Option number A, question number छह का ऑप्शन ए, सिद्धार्थ खोसला ने पुरस्कार जीता है। इंफॉर्मेशन है, देखोगे अमेरिकी भारतीय अमेरिकी संगीतकार सिद्धार्थ खोसला को एनबीसी के drama series This Is Us के लिए A S C A P screen music award से सम्मानित किया गया है। खोसला को इससे पहले इस सीरीज के लिए एमी अवार्ड भी नामित किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर देखोगे सात है दोस्तों, निम्न में से किस देश के राष्ट्रीय स्मारकों को नुकसान पहुंचाने वालों के लिए 10 साल तक की सजा का प्रावधान है? क्वेश्चन नंबर सात, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, और इसका आंसर है दोस्तों अमेरिका। अमेरिका ने कानून बनाया है कि अगर कोई भी राष्ट्रीय स्मारकों को नुकसान पहुंचाता है तो 10 साल की सजा होगी। जैसे कि देखोगे इसमें लिखा हुआ है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्रीय स्मारकों को नुकसान पहुंचाने वालों पर मुकदमा चलाने के मकसद से एक शासकीय आदेश पर हस्ताक्षर किए हैं और इसे दंडनीय अपराध बनाया है, जिसमें 10 साल कैद तक की सजा हो सकती है। आगे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, एक जुलाई को निम्नलिखित में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखो ये राष्ट्रीय दिवस है, एक जुलाई को मनाया जाता है दोस्तों राष्ट्रीय डॉक्टर दिवस। राष्ट्रीय डॉक्टर दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन ये है दोस्तों कि हर साल देखोगे नेशनल डॉक्टर्स डे हर साल एक जुलाई को राष्ट्रीय डॉक्टर दिवस मनाया जाता है। देश के महान चिकित्सक और पंजाब पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री, याद रखना इनका नाम विधान चंद्र रॉय के सम, को सम्मान देने के लिए यह मनाया जाता है। उनका जन्म दिवस और पुण्यतिथि दोनों इसी तारीख को पड़ते हैं। इस दिन पूरी चिकित्सा बिरादरी को श्रद्धांजलि पेश की जाती है और हमारे जीवन में डॉक्टरों के महत्व पर प्रकाश डाला जाता है। केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइनटीन नाइंटी वन से इस दिन को मनाने की शुरुआत की थी। देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस राज्य ने प्रोजेक्ट प्लेटिन का शुभारंभ किया है? तो आंसर है दोस्तों इसका बी, महाराष्ट्र सरकार ने प्रोजेक्ट प्लेटिन बनाया है। देखोगे इसमें क्या है इंफॉर्मेशन, सॉरी, ये इंफॉर्मेशन है दोस्तों, इसमें दिया हुआ है कि महाराष्ट्र में तेजी से बढ़ रहे कोरोना वायरस के खतरे के चलते मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मुंबई में प्रोजेक्ट प्लेटिन लॉन्च किया है। खास बात यह है कि प्रदेश के स्वास्थ्य शिक्षा विभाग ने इस प्रोजेक्ट को दुनिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा ट्रायल कम ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट बताया है। तो याद रखना है क्वेश्चन के बारे में, महाराष्ट्र ने शुरू किया है। महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे, महाराष्ट्र के भगत सिंह कोश्यारी गवर्नर है, आ, ये याद रख लेना। क्वेश्चन नंबर देखो ये दस है आज का। हाल ही में गीता नागभूषण का निधन हुआ है, वह कौन थी? आंसर है दोस्तों इसका ए, लेखक। गीता नागभूषण जिनका निधन हुआ है लेखक थी। देखो इनका एक फोटो मैं दिखा देता हूं, ये है गीता नागभूषण जिनका अभी आप हाल ही में निधन हुआ है। इंफॉर्मेशन थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो दिग्गज कन्नड़ लेखक गीता नागभूषण का निधन हुआ है। उनका जन्म 25 मार्च 1942 को कर्नाटक के कुलवर्गी के सावलगी गांव में हुआ था। वे कर्नाटक साहित्य अकादमी के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुकी हैं। उन्होंने 2010 में गदग में छिहत्तरवें अखिल भारतीय कन्नड़ साहित्य सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। इसके अलावा उन्हें गुलबर्गा विश्वविद्यालय में डॉक्टर, डॉक्टरेट की मानद उपाधि भी मिली है। इनसे रिलेटेड देखो इन्हें कौन-कौन सी आ, ये लघु कथाएं लिखी हैं, उनके नाम यहाँ पर दे रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे आवा, मट्टू, इतारा, ये इनकी लघु कथा है, तो याद रख लेना। बाकी इनको कौन-कौन से पुरस्कार मिले हैं ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं, क्योंकि पीडीएफ में डाल देता हूं इसकी दोस्तों टेलीग्राम पे, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएं। चलो लास्ट टुडे क्वेश्चन है आज का, आंसर कमेंट बॉक्स में देना है टुडे क्वेश्चन का। हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने पैकेजिंग उपयोग में आने वाले सभी सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने की घोषणा की है? आंसर इसका आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सभी दोस्त वीडियो को डेली शेयर किया करो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आएंगे तो मेरे लिए लाइव आना आसान हो जाएगा, क्योंकि लाइव आने के लिए कुछ यूट्यूब की शर्तें होती हैं वो पूरी करनी होती हैं। सब वीडियो को शेयर कर दिया करो 10-15 लोगों को रोज। चलो लेता हूँ विदा दोस्तों यहीं से आपसे, बताना वीडियो कैसी है। Tata, bye bye and take care.